धमाकेदार दिवाली सिर्फ उत्कर्ष के साथ। इस दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर में मिल रहा है एसएससी और रेलवे के सभी ऑनलाइन कोर्स पर 90% तक की छूट, तीन महीने की एक्स्ट्रा कोर्स वैलिडिटी और लाइव फ्रॉम क्लासरूम कोर्स के साथ में रिकॉर्डेड कोर्स फ्री। लेकिन ये ऑफर सिर्फ तीन नवंबर तक है। Enrol now.
नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अच्छे से अपनी परीक्षाओं में अब दोबारा से जुट चुके होंगे। क्योंकि आप देख सकते हैं कि दिवाली जो है भैया ख़त्म हो गई है, त्यौहार जो थे बेसिकली जा चुके हैं। हाँ, हम मानते हैं कि एक और बड़ा जो त्यौहार है वो अभी बाकी है, छठ पूजा की। आप लोग कई सारे विद्यार्थी ऐसे हैं अपने जो अभी भी तैयारियों में लगे होंगे, मगर अब अब कहीं ना कहीं आपको थोड़ा समय दोबारा से देना पड़ेगा अपनी स्टडीज़ को लेकर। और यहाँ से आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए, क्या करें यहाँ से ऐसा कि इस बार एनटीपीसी में सिलेक्शन जो है पक्का हो जाए। कंपटीशन आपने देखा बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, क्योंकि जो रिप्लाई मिला बेसिकली आरटीआई का, उसके बेसिस पर हमने भी आपके लिए एक इवेंट किया जिसमें आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी कि प्रति सीट पर क्या कंपटीशन है भैया, बिलासपुर में कितनी सीटें भरी गई हैं, सिकंदराबाद में कितनी भरी गई हैं, कोलकाता में कितनी भरी गई हैं, जम्मू में कितनी भरी गई हैं। बेसिकली एक एक जोन का उठाकर हमने आपको कंप्लीट डिटेल एनालिसिस बताया कि किस सीट पर कितना कंपटीशन है। और अगर ओवरऑल देखा जाए तो 50-55 लाख के आसपास फॉर्म आपको भरते हुए यहाँ पर नज़र आए हैं एनटीपीसी की प्रतियोगी परीक्षा में, जहाँ पर 11,588 के आसपास वैकेंसीज हैं। अब इतनी वैकेंसीज और इतना नंबर ऑफ स्टूडेंट, इतना कैंडिडेट प्रति सीट पर अगर देखा जाए, एक एवरेज निकाल ली जाए ओवरऑल, तो प्रति सीट पर एक सीट पर 500 से अधिक विद्यार्थी कॉम्पिटिशन में आपको नज़र आ रहे हैं। मतलब एक सीट और 500 विद्यार्थी खड़े हैं, उन 500 में से एक को मिलेगी वो पोस्ट। तो यहाँ से बिगनर्स क्या करें, बेसिकली जो पहली बार तैयारी कर रहा है वो यहाँ से क्या करे, या फिर मान लीजिए कोई ऐसा है जो तीन महीने से तैयारी कर रहा है, छः महीने से तैयारी कर रहा है, तो उसको अब यहाँ से क्या करना चाहिए, क्या सही रणनीति होनी चाहिए जिससे आने वाले जो तीन चार महीने उसके पास अभी हैं शेष बचे हुए, क्योंकि एनटीपीसी की परीक्षा का ऐलान नहीं किया गया है। दिसंबर तक तो आपको जेई, इसके अलावा अपना जो आरपीएफ एसआई का पेपर था, इसके अलावा अगर हम बात करें टेक्नीशियन और एएलपी, वही कंप्लीट होते हुए नजर आएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली अगर डेट अनाउंस की भी जाती है तो जनवरी के महीने में की जाएगी और फरवरी मार्च के आसपास आपको पेपर देखने के लिए मिल सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है। मतलब आज से भी आपके पास चार महीने शेष हैं कुल मिला के देखा जाए तो। तो एक बार देखते हैं वो क्या सही रणनीति होनी चाहिए जिसके बेसिस पर आप इस बार अपने एग्जाम में पक्की कर लेंगे अपनी एक सीट। इतने कंपटीशन होने के बावजूद भी अपनी एक सीट आप पक्की कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो सर आप सभी लोग जानते हैं एनटीपीसी में आपको बेसिकली सीबीटी वन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, आपको सीबीटी वन देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पर पैटर्न जो रहने वाला है सीबीटी वन में, जो पैटर्न आप देखते हैं यहाँ पर जो पैटर्न रहने वाला है वो कुछ इस प्रकार का है। तीस क्वेश्चंस आपको मैथमेटिक्स के देखने के लिए मिल जाएंगे। मैं शॉर्ट फॉर्म में एम लिख रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ आप समझ जाएंगे। तीस ही नंबर यहाँ पर आपको, मतलब बेसिकली तीस ही क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे अपने रीजनिंग के, और चालीस सवाल यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे किसके, तो फोर्टी क्वेश्चंस यहाँ पर आपको मिलेंगे मैं जीए लिख देता हूँ, general awareness, general science, GS दोनों ही लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूजन पैदा ना हो। तो 30 30 40 ये प्री की हम बात कर रहे हैं, सीबीटी वन के बेसिस पर हम बात कर रहे हैं। कुल मिला के 100 सवाल, 100 क्वेश्चंस यहाँ पर आपको जो है वो देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, अब देखिए सर, मैथ्स में आपको कंप्लीट काम करना पड़ेगा। रीजनिंग में देखो, सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि क्या छोड़ दूँ। कई बार मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आते हैं स्टूडेंट के जो बोलते हैं सर क्या ये टॉपिक स्किप कर दूँ, क्या सर जनगणना ना पढ़ूँ, क्या इकोनॉमिक्स पढ़ना ज़रूरी है, क्या हिस्ट्री से ये वाले पोर्शन से सवाल आएंगे, क्या मैथ्स का ट्रिग्नोमेट्री स्किप कर दूँ, क्या ज्योमेट्री स्किप कर दूँ, क्या अगर मैंने छोड़ दिया टाइम एंड डिस्टेंस का चैप्टर तो क्या मेरी लग जाएगी नौकरी। तो देखिए, सबसे पहले मैं उन विद्यार्थियों को ये एक क्लैरिटी देना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि 500 सीटें हैं और लेने वाले भी 500 हैं जॉब, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि 250 सीटें हैं और विद्यार्थियों की संख्या 500 है। भाई सीट एक है और लेने वालों की संख्या 500 से अधिक है, ये है कंपटीशन का लेवल। तो अगर आप ये सोचकर बैठे ना ठीक है आधा सिलेबस छोड़ दूंगा हो जाएगा, मेरी किस्मत तो बहुत अच्छी है, मैं तो चम्मच ही चांदी का लेकर पैदा हुआ था, ऐसा नहीं होगा। अच्छे अच्छे धुरंधरों की किस्मत खराब हो जाती है पेपर में बैठ के, क्योंकि उस दिन तुम्हारा होता ही नहीं है, वो दिन तुम मानते हो मेरा है ही नहीं। इस चीज़ को समझिए सबसे पहले। तो एग्ज़ाम का पैटर्न तो आपने देखा, सी बी टी वन मैंने आपको बताया कि सी बी टी वन का बेसिकली ये आपको मिल जाएगा पैटर्न। इसमें आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए, देखिए रणनीति आपकी सीधी सी होनी चाहिए कि आपको 30 में से कम से कम 25 क्वेश्चंस पर जाना होगा यहाँ पर। ठीक है, पहले मैं बताता हूँ आपको कितने क्वेश्चंस पर कम से कम जाना होगा, फिर बताऊंगा तैयारी करनी कैसे है। ठीक, मिनिमम आपको 25 क्वेश्चंस पर जाना होगा, चाहे आप जनरल हैं, एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं, 25 क्वेश्चंस की तरफ आपको निगाहें रखनी होंगी, देखना पड़ेगा। रीजनिंग में अगर मैं बात करूं सर, यहाँ भी आपको 25 प्लस सवालों की तरफ देखना पड़ेगा, 25 प्लस क्वेश्चंस की तरफ यहाँ भी आपको देखना पड़ेगा। और जो गेम चेंजिंग हिस्सा आप देखते हैं वो है जनरल अवेयरनेस या फिर जनरल साइंस वाला सेक्शन। देखिए यहाँ मैं आपको सही मायने में कोई गलत गाइडेंस देने की कोशिश नहीं करूंगा, आपको कम से कम यहाँ 32 प्लस सवालों की तरफ देखना चाहिए। ठीक है, 32 प्लस क्वेश्चंस की तरफ देखना चाहिए। हाँ, मैं 40 भी लिख देता तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं तो कुछ भी लिख सकता हूँ। आप ये बोलेंगे, देखो 25 25 50 होते हैं और 50 में 32 जोड़ेंगे तो कुल मिला के 82 नंबर यहाँ पर, मतलब 82 क्वेश्चंस का टारगेट हो गया सीबीटी वन में। कितने क्वेश्चंस का टारगेट हो गया सर? 82 क्वेश्चंस का यहाँ पे टारगेट हो गया सीबीटी वन में अगर आप देखेंगे। ठीक है, अब इन अगर बयासी क्वेश्चंस में से मैं कह रहा हूँ आपने 25 अटेम्प्ट किए मैथ्स के, मान लीजिए 3 सवाल गलत है, मान लीजिए मैंने कहा 3 आपके यहाँ पे रॉन्ग हो गए, कितने रॉन्ग हो गए? 3 यहाँ पे रॉन्ग हो गए मैथ्स में। ठीक है, आपने सर रीजनिंग के अटैम्प्ट किए, यहाँ पर आपका एक रॉन्ग हो गया। अब मैं ये नहीं बोल सकता 25 में से तुम्हारे 20 रॉन्ग हो गए, क्योंकि रीजनिंग है, रीजनिंग में अगर तुम भाई 25 में से बोलो मैं तो 6 गलत करके आऊँगा, दम है तो रोक के दिखा दो, कोई नहीं रोक पाएगा तुम्हें, कोई दिक्कत नहीं है। अब आता है सर जीके का मेजर क्वेश्चन कि भाई जीके में कितने गलत हो गए, तो यहाँ पे मैं कहूँगा ठीक है आपके यहाँ पे 4 से 5 सवाल जो हैं वो रॉन्ग हो सकते हैं, संभावना हो सकती है कि हाँ आप इतने सवाल गलत कर दो। एक बार देखते हैं, 4 1 5, 5 और 3 8, 8 सवाल ऐसे हैं जो आप गलत कर सकते हैं। एक एवरेज हम लेकर चल रहे हैं। तो 82 में से 8 गए तो कितने बचे, 74 बचे, मगर मैं यहाँ 75 लिखूंगा। एक सेफ आपके पास जोन क्या होना चाहिए, सेफ जोन यहाँ पे आपके पास 75 करेक्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का होना चाहिए। क्या 75 करेक्ट क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे, उसके बाद नॉर्मलाइजेशन जो है अपनी भूमिका निभाएगी, अच्छा खासा रोल प्ले करेगी। ठीक है, अगर आपने बयासी तिरासी क्वेश्चन अटेम्प्ट करके 75 के आसपास सही कर दिए तो यकीन मानिए नॉर्मलाइजेशन अच्छी खासी भूमिका निभाएगी, रोल निभाएगी, और 10 12 15 नंबर भी कई बार रेलवे में बढ़ जाते हैं, काम हो जाएगा। ठीक है, बट सवाल आता है कैसे। पहले सी बी टी टू को डिस्कस कर लेते हैं, फिर बात करते हैं how how could it possible, कैसे ये मुमकिन है। ठीक, तो ये तो मैंने आपको बताया सी बी टी वन के बारे में। अब मैं बात करूंगा सर सी बी टी टू को लेकर कि सी बी टी टू में आपके क्या एक बेसिकली टारगेट होना चाहिए, आप किस तरीके से मूव करेंगे। तो यहाँ पर हम सी बी टी टू को डिस्कस कर रहे हैं। सर पैटर्न की अगर बात करें तो यहाँ मामला वही है, बस नंबर बढ़ जाएंगे। यहाँ पर 35 का ये मामला देखने के लिए मिल जाएगा, 35 क्वेश्चंस आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएंगे और 50 क्वेश्चंस आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएंगे, 50 क्वेश्चंस जी ए और जी एस मैं यहाँ पे ऐसे लिख दूंगा। ठीक, तो 35 35 70, 70 और 50 कितने हो गए, 120। 120 का मामला आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, 120 यहाँ पे। नेगेटिव मार्किंग दोनों में ही है, यहाँ भी आपको नेगेटिव मार्किंग दिख जाएगी। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, 1/3 नेगेटिव मार्किंग है, और यहाँ भी 1/3 ही नेगेटिव मार्किंग आपको जो है वो देखने के लिए मिलेगी। मेंस की बात है सर, कोई रिस्क ले नहीं सकते, हम ये नहीं सोच सकते कि ठीक है वहाँ मैंने 25 ठीक किए थे मैथ्स में, मेरे 22 मतलब 25 किए थे, 22 ठीक हो गए, काम बन गया। नहीं नहीं, यहाँ पे रणनीति बदलनी पड़ेगी थोड़ी सी। कैसी रणनीति बदलनी पड़ेगी, यहाँ देखो 35 में से 28 क्वेश्चन की तरफ जाओ, 28 प्लस क्वेश्चंस की तरफ जाओ, ठीक है, 28 क्वेश्चंस की तरफ जाओ, 35 में से कम से कम यहाँ 32 क्वेश्चंस की तरफ जाओ, 32 क्वेश्चंस की तरफ जाओ। देखो ऐसा नहीं है पेपर का पैटर्न सेम रखेगा, लेवल ऑफ क्वेश्चंस का सेम रखेगा, C B T one C B T two में अंतर करेगा, डिफरेंस ज़रूर करेगा। और जी ए जी एस में जाओ कितने क्वेश्चंस की तरफ, तो 40 क्वेश्चंस की तरफ यहाँ पर एक बार निगाहें दौड़ाइए। कितने क्वेश्चंस की तरफ, 40 क्वेश्चंस की तरफ। सर 40 और 30 70 होता है, 70 और 30 अगर ऊपर देख लिया जाए तो 100 क्वेश्चंस, तीनों को ऐड करेंगे तो टोटल मिला के कितना होता है, 100। तो मैंने कहा कम से कम कम से कम कम से कम 100 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की तरफ देखनी है। अगर आप में से किसी के दिमाग में ये चल रहा है मैं तो 120 करके आऊँगा, भाई 150 कर दे, नेगेटिव मार्किंग है, क्या फ़र्क पड़ रहा है, गलत हुआ तो नंबर कटेगा, पहले ये चीज़ समझो। ठीक, तो नेगेटिव मार्किंग है तो ऐसा नहीं है आंख बंद करी गया पट्टी बांध के लगा दूंगा, देखा जाएगा, मेरा तो भगवान हमेशा साथ देता है, उस दिन साथ नहीं देगा, ये चीज़ ध्यान रखना अगर पट्टी गलती से आंख पे बांध ली तो। तो 100 क्वेश्चंस की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, इस 100 में से आपकी क्या क्या एक्सपेक्टेशन है? तो मैं यहाँ पे कहूँगा नब्बे करेक्ट होने चाहिए। एटलीस्ट आपको कहाँ तक पहुँचना है, नब्बे करेक्ट तक पहुँचना है। बाकी जो है नॉर्मलाइजेशन अपना रोल प्ले करेगी, नॉर्मलाइजेशन अपनी भूमिका जो है वो निभाएगी। अब नब्बे में हमने दस क्वेश्चन का टॉलरेंस ले लिया बेसिकली कि भैया दस गलत हो गए तो काम चला लूँगा। सीधा सीधा कहूँगा छः यहाँ गलत हो सकते हैं, पूरी उम्मीद है। छः यहाँ गलत हो सकते हैं, पूरी उम्मीद है। कम टॉलरेंस लेके चलूँगा, दो यहाँ पे लेके चलूँगा, दो यहाँ पे लेके चलूँगा, तो कुल मिला के दस सवाल रॉन्ग मैंने मान के चल लिए। अगर सौ अटेम्प्ट किए, नब्बे सही है, दस गलत है, हाँ ठीक है, वन थर्ड आपको पता है नेगेटिव मार्किंग है, मगर अच्छी खासी भूमिका निभाएगी सर क्या, अपनी जो नॉर्मलाइजेशन है वो भूमिका निभाएगी। दस बारह नंबर की इंक्रीमेंट मतलब इंक्रीज जो है वो मारती ही मारती है अगर आपने ढंग से अटेम्प्ट किया है। अब आपने 120 में से मान लो 40 क्वेश्चन गलत कर दिए 120 अटेम्प्ट करके, तो मामला गड़बड़ है। और वहीं अगर आपने 100 अटेम्प्ट करके 10 गलत किए तो अच्छी खासी परसेंटेज आपने सही की है, ठीक, तो अच्छी खासी नॉर्मलाइजेशन में आपको नंबर मिलेंगे। अब सवाल तो हो गया कि ठीक है हम ये तो कर लेंगे, बट ये कैसे? अब इसके लिए आपके पास बेसिकली दो रास्ते हैं। पहला रास्ता है जो थ्योरी की तरफ से होकर जाता है और दूसरा रास्ता है जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस की तरफ से होकर जाता है, ठीक, मतलब एमसीक्यू सवाल की तरफ से होकर जाता है, एमसीक्यू की तरफ से होकर जाता है। अगर आपने पहला रास्ते को पार कर लिया है, मतलब अगर आपने थ्योरी वाले सारे सेक्शन को कवर कर लिया है, पूरी तरह कंप्लीट कर लिया है, तो आपको मैक्सिमम, जैसे देखिए एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं कहूँ तो मान लीजिए आपने मुगल डायनेस्टी पढ़ लिया है, आपने पूरा का पूरा मुगल डायनेस्टी उठा के पढ़ लिया है, मुगल वंश के बारे में आपने सारा पढ़ लिया, तो आपकी क्या भूमिका होनी चाहिए? आपकी भूमिका होनी चाहिए कि मुगल डायनेस्टी पे आज तक आए जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे आपको सब डील करने चाहिए। वैसे ही जो जो टॉपिक आपने कवर कर लिया है थ्योरी वाइज, उससे संबंधित आपको सारे एमसीक्यूज कवर कर लेने चाहिए ताकि आपकी रिवीजन जो है बहुत अच्छी हो जाए। सेम काम रीजनिंग में करना है, सेम काम मैथ्स में करना है और सेम काम जीके वाले सेगमेंट में आपको करना है। अब सवाल आता है ठीक है एमसीक्यूज तो मैं निकाल लूँगा, किताब ले आऊँगा, बहुत सारी किताबें, बहुत सारी पुस्तकें हैं, मगर थ्योरी के लिए क्या करूँ? क्या किताबें खरीद लाऊँ चार? देखो सर चार नहीं, मैं कहूँगा पाँच खरीद लो, बट अगर उन किताबों से पढ़ सकते हो सही से कंटेंट निकाल के तो ही खरीदना। ऐसा ना हो तुम तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये की किताबें ले आओ और उस किताबों से तुम्हें कंटेंट निकालना ही ना आए, मतलब ही समझना आए। तो मतलब समझने के लिए आपको चाहिए कोई थ्योरी पढ़ाने वाला बेसिकली अध्यापक, या फिर देखो कोई गाइड करने वाला व्यक्ति जो आपको बैठकर थ्योरी समझा सके। और समझ तो आपको पढ़ने का ही, मतलब समझना तो आपको पड़ेगा ही, दूसरा कोई रास्ता नहीं है, दूसरा कोई है ही नहीं ज़रिया जिसके बेसिस पर आपका काम हो जाए। थ्योरी आपको कवर करनी पड़ेगी। उसके बाद एमसीक्यू का क्या तरीका होगा वो भी मैंने आपको बता दिया। अब थ्योरी के लिए हम आपको बहुत सारे बैचेस यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। एनटीपीसी का बैच आपको मिल जाएगा, बहुत ही शानदार बैच मिल जाएगा एनटीपीसी का, जो कि एक्सप्रेस 2.0 बैच के रूप में आपको मिलता है। बिल्कुल फ्रेश बैच है, एकदम जीरो से शून्य से वहाँ पर आपको क्लासेस देखने के लिए मिलेंगी। और अगर हम बात करें तो आज बेसिकली आपको डिस्काउंट ऑफर का जो है अंतिम दिन देखने के लिए मिल रहा है, लास्ट दिन देखने के लिए मिल रहा है। और लास्ट डे पर आपके साथ ये स्ट्रेटेजी साझा की जा रही है क्योंकि हम समझते हैं कि दिवाली के बाद विद्यार्थी दोबारा से बिगनिंग करेगा। पाँच दिन अगर स्टडी से ब्रेक हो जाए तो भैया काम खराब हो जाता है। तो अब एकदम से नई शुरुआत होगी, शून्य से शुरुआत होगी। इस बीच में आपको कंक्लूड करने का मौका भी मिला होगा कि क्या मैं कहीं कोई गलती तो नहीं कर रहा, बिना थ्योरी के मैं एमसीक्यूज़ याद करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या मैं कोई गलत काम तो नहीं कर रहा। तो अगर आप ऐसी गलती कर रहे थे या फिर अगर आप अभी तक कोई स्ट्रेटेजी या रणनीति नहीं बना पा रहे थे तो आज ये जो डिस्काउंट ऑफर है उसका लास्ट डे है, तीन नवंबर आप देख रहे हैं आज है। नब्बे परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलेगा यहाँ पे, साथ के साथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाएगी कोर्स पर तीन महीने की। और यदि आपने लाइव फ्रॉम क्लासरूम कोर्स में एनरोल किया है तो इसमें आपको क्या मिल जाएगा, इसमें आपको बेसिकली देखने के लिए मिलेगा रिकॉर्डेड कोर्स भी फ्री मिल जाएगा। अपना जो एनटीपीसी वाला कोर्स है वो मात्र आपको छः सौ रुपये के आसपास मिल रहा है, अच्छा खासा डिस्काउंट उस पर मिल रहा है ज़बरदस्त तरीके से, तो उसका लाभ लीजिए, बेनिफिट लीजिए। और थ्योरी और विद एमसीक्यू और विद बेसिकली टेस्ट के बेसिस पर इस बार नौकरी हासिल कर लो। चाहे एक सीट पर 500 कंपटीशन हो, चाहे पचास हज़ार कंपटीशन हो, एक सीट बनी ही हमारे लिए है, ये सोचकर पहले दिन से आपको चलना होगा, तभी सरकारी नौकरी संभव है, अन्यथा कोई रास्ता नहीं है। इसके अलावा मैंने आपको एक बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी यहाँ पे बताई है। ये जो आप देख रहे हैं ना सर, ये एकदम मील का पत्थर साबित होगी आपके एग्जाम में, क्योंकि देखो अब आपके पास एक क्लियरिटी है कि अच्छा ठीक है भाई, मेरे पास टॉलरेंस रेशो क्या है, मैं कितना ऊपर नीचे कर सकता हूँ मामले को। तो पहले दिन से आपकी स्ट्रेटेजी यही होनी चाहिए कि मुझे इस डायरेक्शन में मूव करना है। अब अगर मान लो कोई विद्यार्थी ऐसा है प्रैक्टिस पेपर दे रहा है, उसके पचास क्वेश्चन बन रहे हैं, तो उसके दिमाग में भी एक क्लैरिटी आई होगी, ठीक है यार कम से कम वहाँ तक पहुँचना पड़ेगा क्योंकि कंपटीशन बहुत तगड़ा है, ठीक है। और मैंने ये भी बताया कि उस कंपटीशन से पार पाने का रास्ता आपके पास क्या है, ये रास्ता है और उस रास्ते पे आपको दौड़ा कौन सकता है, तो हम दौड़ा सकते हैं आपको क्वालिटी कंटेंट के साथ। उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ जो यहाँ पर आपको समझने की आवश्यकता थी और जो मैं समझाना चाहता था वो आपको अवश्य समझ आ गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, God bless you.